Guys, this lecture is about the Ramsar site. ये एनवायरनमेंट की सीरीज़ का फोर्थ लेक्चर है। फर्स्ट में हमने 18 बायोस्फीयर रिजर्व किए, फिर हमने इंपॉर्टेंट स्पीशीज़ की, उसके बाद में टाइगर रिजर्व्स किए और अब रामसर साइट्स। 75 रामसर साइट्स हैं अभी, और आपको बहुत ही सेलेक्टिवली पढ़ना होगा और बहुत ही सेलेक्टिवली कंटेंट भी पढ़ना होगा, अदरवाइज तो भाई इसी में खो जाओगे। ठीक है, तो आपको बहुत ध्यान से पीवाईक्यू को एनालिसिस करने के बाद में क्या यूपीएससी पूछता है एग्जैक्टली, बस उसके इर्द गिर्द ही अपनी तैयारी करनी है, ये आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। ठीक है, ऐसे ही नहीं कि आपने बस 75 उठाई और जितना भी कंटेंट पड़ा हुआ है उसको आप पढ़ने लग गए। देखो कोचिंग को तो क्या ही है भाई, उनका क्या जाता है, वो तो भर देंगे खूब कंटेंट, लेकिन आपको बहुत ही सेलेक्टिव रामसर साइट्स पढ़नी है और जो रिसेंट में जो 11 अभी ऐड हुए हैं, 11 जो ऐड हुई हैं, उनको पढ़ लेना है। मेरे हिसाब से इतना काफ़ी है बस। उसके बाहर अगर कुछ आता है और वो छूट रहा है तो इट्स ओके। कई बार ऐसा भी होता है कि इन्फॉर्मेशन डायरेक्टली पता नहीं होती, लेकिन इनडायरेक्टली आप आंसर कर सकते हो, है ना। जैसे उड़ीसा कोस्ट पे ऑलिव रिडली टर्टल होता है, तो अगर आपसे भीतरकनिका या चिल्का के आसपास कोई पूछे कि वहाँ पे ऑलिव रिडली टर्टल मिलता है, तो आपका आंसर ऑटोमेटिकली सही हो जाएगा। तो उस तरह से भी इंफॉर्मेशन को यूज़ करिएगा, इस चीज़ का ध्यान रखिए ना पूरा का पूरा। ठीक है, देन शुरुआत करते हैं। शुरुआत से पहले थोड़ा मोटिवेट ज़रूर करूँगा कि अभी मुश्किल टाइम है, लेकिन बस यही टाइम है कि जब आपका रियल परजीवेरेंस बाहर आता है। ठीक है, आपका यही टाइम है कि आप शॉर्टकट ना ढूंढ के प्रोसेस की रिस्पेक्ट करते हो। यही टाइम है कि आप इस बात को याद रखो कि आप क्या मिस कर रहे हो। आपने बहुत कुछ मिस किया है इस पूरे प्रिपरेशन में, चाहे वो कितने भी साल की प्रिपरेशन क्यों ना हो। आपने अपनी खुशियाँ कॉम्प्रोमाइज़ की हैं, आपने अपना करियर कॉम्प्रोमाइज़ किया है, तो कितनी हाई अपॉर्चुनिटी कॉस्ट रही है आपकी, उस चीज़ को हमेशा याद रखो। अभी ज़्यादा वक्त बचा नहीं है यार, बहुत कम टाइम बचा है। तो आइडियली अब हमें अपना सब कुछ लगा देना चाहिए इस एग्ज़ाम के ऊपर। जीतेंगे हारेंगे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, बट हमें बस करना है। और याद रखना, जि-, जिन भी लोगों ने किया है ना, उन्होंने भी बहुत मुश्किल से ही किया है, किसी के लिए भी रास्ता आसान नहीं था। तो आप ऐसा क्यों सोचते हो कि आपके लिए रास्ता आसान हो? तो इसी स्पिरिट के साथ में आप पढ़िए। तकलीफ़ हो रही है, नहीं पढ़, पढ़, पढ़ने में मज़ा आ रहा, नहीं वीडियो देखने में मज़ा आ रहा, बट पुश करिए खुद को। उन चीज़ों को याद रखिए कि बनने के बाद क्या होगा, ठीक है, आपकी लाइफ कैसे बदल जाएगी, और अपने आप को पुश करिए कि हाँ बस आपको करना है। ठीक है, इसी स्पिरिट से मैं इस वीडियो को शुरू करता हूँ। देखो, मैं सबसे पहले पुराने साल के पेपर दिखा दूँ। ये 22 का क्वेश्चन है जहाँ पे सीधा वेटलैंड और Location को मैच करवाया है। बस इतना पता होना चाहिए कि ये वेटलैंड कहाँ मिलता है और ये सारी रामसर साइट्स हैं। ठीक है, मैक्सिमम ये पूछ सकता है कि राम, कौन सी रामसर साइट मैन मेड है, कौन सी रामसर साइट आर्टिफिशियल है, ये पूछ सकता है मैक्सिमम। और या कोई एनिमल अगर वहाँ मिल रहा है तो वो पूछ सकता है, जैसे कि यहाँ घड़ियाल पूछा था कहाँ मिल सकता है, तो वो चंबल में मिलता है। ठीक है, यहाँ पे आर्टिफिशियल कौन सी थी, कोडाई कैनाल है। ठीक है, तो याद रखो कोलेरू, नैनीताल और रेणुका, ये क्या नहीं है, ये आर्टिफिशियल नहीं है, मैन मेड है। आर्टिफिशियल नहीं है, ये नेचुरल है। ठीक है, और मैन मेड भी नहीं है। ठीक है, So if you want to see the gharial in their natural best habitat, तो चंबल से बढ़िया कुछ नहीं होगा। यहाँ देखोगे तो आपको पता पड़ेगा कि जो होकेरा है वो जम्मू कश्मीर में है, सस्टम कोटा है वो केरला में एक्चुअली, पर रेणुका हिमाचल में सही है, रुद्रसागर त्रिपुरा में सही है। तो मतलब only two pair is correct, ठीक है, इतना आगे समझ में। अब मैं आपको ना सारी रामसर साइट नहीं बताऊंगा, लेकिन आपको जो जो बोल रहा हूँ ना बस उतना याद रख लो, ठीक है। फिर मैं थोड़ा सा आपको रामसर कन्वेंशन के बारे में बता दूंगा कि देखो रामसर कन्वेंशन 1971 में साइन हुआ, इंडिया एक इसका सिग्नेटरी है, और रामसर एक जगह का नाम है ईरान के अंदर, वेटलैंड कंजर्वेशन के लिए काम करता है। इसमें एक मॉन्ट्रक्स रिकॉर्ड भी है, उसमें भारत की दो साइट्स हैं, लोकटक मणिपुर और केवलादेव राजस्थान, ठीक है। पहले चिल्का भी इसका पार्ट थी, लेकिन अभी चिल्का इसका पार्ट नहीं है, ठीक है। It's about the Ramsar. And India में अभी सबसे ज़्यादा रामसर साइट्स हैं वो तमिलनाडु के अंदर है, 14, ठीक है। तो ये हो गया इसके बारे में। आगे हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वन जो आपको पता होनी चाहिए, और उसके अलावा जो 11 नई हैं वो मैं बता दूंगा, and that is enough, that is more than enough, बस इससे ज़्यादा मत करना। तो देखो मैं आपको बता रहा हूँ ये बात कि तीन चीज़ों की बात बता रहा हूँ मैं आप लोगों को यहाँ पे, वो ये है कि एक तो कर, ये जो केरला है, केरला के तीनों पता होने चाहिए, वेम्बनाड, अष्टमुडी, सस्टम कोटा, ठीक है, ये तीनों पता होने चाहिए, वेम्बनाड, ठीक है, अष्ट, ये वेम्बनाड, अष्टमुडी, सस्टम कोटा, ठीक है, ये तीनों पता होने चाहिए, वेरी इंपॉर्टेंट। उसके बाद में अगर मैं इसकी देखूं, क्या बोलते हैं, तमिलनाडु की, तो गल्फ ऑफ मन्नार इंपॉर्टेंट है और point Calimere wild life sanctuary, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। अगर मैं आंध्रा के देखूँ तो कोलेरू इंपॉर्टेंट है। उसके बाद में अगर मैं इसकी देखूँ, उड़ीसा की देखूँ तो उड़ीसा में हीराकुंड, उसके बाद में वैसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो इसमें चिल्का और भीतरकनिका ही है, चिल्का एंड भीतरकनिका। उसके बाद में अगर वेस्ट बंगाल में देखें तो सुंदरबन, ठीक है, त्रिपुरा में देखें तो रुद्रसागर, मणिपुर में देखें तो लोकटक, आसाम में देखें तो दियोपर बील, ठीक है। अगर ऊपर की तरफ जाओगे महाराष्ट्र में लोनार, ठीक है। उसके बाद में अगर राजस्थान में जाओगे तो सांभर है, सांभर के अलावा केवलादेव है, ठीक है, दीज टू आर इम्पॉर्टेंट. उसके बाद में अगर एमपी में देखोगे तो भोज वेटलैंड इज इम्पॉर्टेंट. उसके बाद में अगर आप, अ, इसमें आ रहे हो सुल्तानपुर, हरियाणा में है तो सुल्तानपुर इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। और उसके बाद में अगर आप यहाँ पे जा रहे हो, क्या बोलते हैं, पंजाब में जा रहे हो तो पंजाब में बियास, बियास रोपर है, रोपर इम्पॉर्टेंट है, कंजली, अ, कंजली इम्पॉर्टेंट है, हरीके इम्पॉर्टेंट है। तो इच-, इसमें हो गई आपके पास में रोपर, रोपर के बाद में कंजली, बियास, हरीके, चार इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। शोकर एंड शोमोररी, ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपकी, शोकर एंड शोमोररी ये दोनों इंपॉर्टेंट है आपकी, और ये दोनों कहाँ हैं, लद्दाख में है। उसके बाद में वूलर, वुलर, होकेरा, सुरिनसार, मानसर, ये तीन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपकी कहाँ पे, जम्मू कश्मीर में, ठीक है। चंद्रताल, पोंग डैम, रेणुका, ये तीनों इंपॉर्टेंट हैं आपकी हिमाचल में। इतना पता होना चाहिए, मतलब इससे कम पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, इससे कम पे कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। बार बार करो, मेरा तो आपको पता है इटरेशन मेथड होता है, तो मैं तो बार बार करता हूँ भाई। वेम्बनाड अष्टमुडी सिस्टम कोटा केरला में हो गया, ठीक है। Gulf of Mannar and Point Calimere wild life है, वो कहाँ पे हो गई है, तमिलनाडु में हो गई है। कोलेरू आंध्रा में है ही। उसके बाद में उड़ीसा में जो है वो चिल्का है, भीतरकनिका है, ठीक है। वेस्ट बंगाल के अंदर सुंदरबन है। उसके बाद में त्रिपुरा में रुद्रसागर है। लोकटक कहाँ है, मणिपुर में है। दियोपर बील आसाम में है, ठीक है। Chandratal, Pong dam, Pong dam and Renuka ये कहाँ है, हिमाचल में है। शौ शोकरन शोमोररी ये लद्दाख में है, ठीक है। वुलर, होकेरा, सुरिनसार, मान मनसार जम्मू कश्मीर में है। या देखो हरीके है पंजाब में, तो एग्जामिनर ने सोचा होगा कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, तो देखो है ना, तो होकेरा था, तो होकेरा उसने पंजाब लिखा था जो गलत था, बल्कि होकेरा जम्मू कश्मीर में है, पंजाब में क्या है, हरीके। तो कंजली, हरीके, ब्यास, रोपर ये कहाँ है, पंजाब के अंदर है। सुल्तानपुर कहाँ है, गुड़गांव हरियाणा, ठीक है। और सांभर और केवलादेव राजस्थान में है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। दूसरा, एनिमल प्रिपेयर करने का तरीका ये है कि वैसे तो देखो एनिमल को याद रखना बहुत मुश्किल है, लेकिन कुछ एनिमल्स आप याद रख सकते हो, जैसे कि जैसे हमारा केवलादेव है, यहाँ पे माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए इंपॉर्टेंट है ये, तो इसमें आप साइरस क्रेन ये सब आते हैं जो वल्नरेबल है, ये याद रख सकते हो। अब जैसे चिल्का हो गया, भीतरकनिका हो गया, यहाँ पे आपको क्रोकोडाइल्स मिल जाते हैं, ठीक है, सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल, घड़ियाल मिल जाते हैं, ऑलिव रिडली टर्टल्स। तो लोकेशन वाइज अगर आपको पता है कि कौन से एनिमल्स कहाँ मिलते हैं, तो आप वहाँ पे आराम से मैनेज कर सकते हो क्वेश्चन को। जैसे कि गल्फ ऑफ मन्नार में डुगोंग मिल जाते हैं, ठीक है, सुंदरबन के अंदर टाइगर्स होते हैं, तो उस तरीके से चीज़ों को आप मैनेज कर सकते हो, है ना। जैसे कोई पूछे कि भाई लोकटक में जो केउमल जाओ, जो नेशनल पार्क, नेशनल पार्क है, और जो फ्लोटिंग ये है रामसर साइट है, ये फुमड़ीज के लिए फेमस है, तो वो लोकटक वाला याद रख लो। तो ये सारा चीज़ आप याद रख लीजिए, ये बहुत मिनिमम कंटेंट है जो आपको याद रखना चाहिए। कुछ चीज़ें और ऐड ऑन कर देता हूँ मैं आपकी प्रिपरेशन में, ठीक है, कुछ चीज़ें मैं और ऐड कर देता हूँ आपकी प्रिपरेशन में। देखो कुछ मैन मेड बता देता हूँ, कुछ बताऊंगा, ज़्यादा नहीं, लेकिन वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसलिए बता रहा हूँ। जैसे भोज वेटलैंड है, तो भोज वेटलैंड मैन मेड है, केवलादेव मैन मेड है, कंजली मैन मेड है। तो ये दो तीन चीज़ों को याद रखो जो मैन मेड है। वूलर है ना, वो लार्जेस्ट है भारत की फ्रेश वाटर। उसके बाद में जो होकेरा सुरिनसार है, ये झेलम के बेसिन में मिलते हैं। ये कहाँ मिलते हैं? झेलम के बेसिन में मिलते हैं, ठीक है। इस तरीके से याद रख सकते हो। जैसे जो बियास है, बियास मशीर के लिए फेमस है, मशीर, ठीक है, मशीर और हॉग डियर के लिए फेमस है बियास, तो ये याद रख सकते हो आप लोग, है ना। तो ये दो तीन फैक्ट है जो मैंने बता दिया। सुंदरबन का मैंने बता ही दिया आप लोगों को, सुंदरबन का मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, ठीक है।
चंद्रताल है वो स्नो लियोपार्ड के लिए फेमस है। चंद्रताल किसके लिए फेमस है? स्नो लियोपार्ड के लिए फेमस है। चिल्का में इरावड़ी डॉल्फिन्स भी मिलती हैं, यहाँ पे इरावड़ी डॉल्फिन्स भी यहाँ पे मिलती हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका पूरा, अ, रामसर साइट वाला सेक्शन, जहाँ पे आपको थोड़े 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 फैक्ट पता होने चाहिए, ठीक है। ज-, जितना मैंने बताया है उतना याद रख लो, क्योंकि जितने भी पुराने साल के पेपर हैं उन सबको ध्यान में रख के मैंने ये कंटेंट बनाया है और मेरे हिसाब से दिस कंटेंट इज इनफ। इससे बाहर आता है तो बहुत कोई दो चार पाँच लोग कर पाएंगे, अगर वो कर पा रहे हैं तो ठीक है, क्या, क्या परेशानी है भाई। आपको दो सौ में दो सौ चाहिए नहीं, और आपको चाहिए भाई ठीक है आपको सौ या एक सौ दस चाहिए, जो हमारा काम इतने से हो जाएगा अगर होना होगा तो। अगर इससे बाहर कुछ आता है तो मुश्किल होगी, और मुश्किल सबको हो रही है, उसके लिए ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। पिचहत्तर को बहुत गहरी डिटेल से प्रिपेयर करना बिल्कुल संभव नहीं है। आपकी फर्स्ट प्रायोरिटी ये होनी चाहिए कि आपको इनकी बेसिक बेसिक Location पता हो, दैट इज़ परफेक्टली फाइन, ठीक है। चलो, जैसे मैं पूछूं रुद्रसागर तो आप बता सको कि रुद्रसागर त्रिपुरा में है। अगर मैं पूछूं आपसे कि दियोपर बील तो आप बता सको कि असम में है, एंड दैट इज इंपॉर्टेंट, ठीक है। अब जो बची ग्यारह हैं वो एक बार देख लो। देखो तीन तो उड़ीसा में ही हो गई है, ठीक है, तीन तो उड़ीसा में ही है, तामपरा, हीराकुंड और ये अंशुपा, तो ये हो गया टी एच ए, ये तो उड़ीसा में ही हो गया है, ठीक है। यशवंत सागर है, यशवंत सागर है ये एमपी में है, Yashwant Sagar is in MP. उसके बाद में चित्रांगुड़ी और सुचिंद्रम और वादावुर और कांजिन, कांजिरकुरम, तो इसको याद रख सकते हो सी एस वी के, ठीक है, या आप कुछ भी बना सकते हो सी एस के, ठीक है, चेन्नई सुपर किंग्स, तो ऐसे याद रख सकते हो चेन्नई सुपर किंग्स। तो चित्रांगुड़ी, चित्रांगुड़ी, उसके बाद में काजिनकुरन, काजिरन कुल-, कुलन और वड़ावुर, वड़ावुर ये है ही, और एस से क्या बन जाएगा सुचिंद्रम थिरूर वेटलैंड कॉम्प्लेक्स, ठीक है। ये जो सुचिंद्रम थरूर है ये southern tip of central Asian highway flyway पे है। उसके बाद में महाराष्ट्र में थाने, थाने इंपॉर्टेंट है, थाने क्रीक, तो ये पता भी कर सकते हो कि यार थाने जगह है, नहीं कहते मुंबई में थाने, थाने जगह है, तो वहाँ पे भी हो जाएगा। और ये दो है यहाँ पे, यहाँ पे जम्मू कश्मीर में, और ये है हेगम एंड सालाबुग, सो हाइगम, हाइगम एंड सालाबुग, तो एस एच, ठीक है, ये कहाँ पे हो गया, जम्मू कश्मीर है। बार बार रिवाइज करोगे तो हो जाएगा, बार बार रिवाइज करोगे तो हो जाएगा। हाइगम एंड, हाइगम एंड शालबुग, हाइगम एंड शालबुग। इतना आराम से साइड में कर लो। ग्यारह हमने अब अपडेट वाली देख ली है और इम्पोर्टेंट वाली देख ली है पिचहत्तर के अंदर, और ज़्यादा डीप में हम कर नहीं सकते हैं। कुछ का मैंने बता दिया, मैन मेड में जैसे भोज बता दिया आपका, मैंने ये बता दिया क्या बोलते हैं, अ, केवला देव बता दिया और कांजिल बता दिया, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट हो, हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। और उसके बाद मैंने Location को सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिए। एनिमल मैंने बताया कि रिलेट करके बताना है, रिलेट करके बताना है, अपने आप को बहुत ज़्यादा फोर्स नहीं करना है कि हर चीज़ के ऊपर आप एक पैराग्राफ पढ़ रहे हो पिचहत्तर के पिचहत्तर के ऊपर, it will be like suicide, Definitely it will be like suicide, क्योंकि पिचहत्तर इतना ज़्यादा है ना। फिर इस हिसाब से आपके पास 105 नेशनल पार्क हैं, 105, 106, उसके बाद आपके पास में इसी तरीके से 54 टाइगर रिजर्व्स हैं, है ना, और इसी हिसाब से आपके पास में फिर 18 बाईस पर रिजर्व्स भी हैं। तो उनके बारे में जब आप डिटेल डिटेल में जाओगे तो फिर आपसे वहाँ पे बहुत ज़्यादा संभावना है कि गलत हो जाए, ठीक है। तो this is about the Ramsar sites. I try my best to teach you according to the demand of exam, ठीक है। स्लाइड को भर भर के लाना, हर देखो कोई कोई आसान है यार, ये बिल्कुल आसान है, ये, ये बिल्कुल आसान है कि मैं सारी, सारी रामसर साइट के बारे में इतना भर भर के लाता, फिर एक लेक्चर पे लेक्चर पढ़ाता, इसमें यहाँ मिलता है वहाँ पे वो, वो सबसे पहला सवाल मैं अपने आप से ये पूछता हूँ कि क्या मैं उसको याद रख पाऊंगा? अगर याद नहीं रख पाऊंगा तो मैं क्या करूँगा उस कंटेंट का? अगर कोई याद रख पा रहा है तो फिर वो यार अपने आप से कर ले, लेकिन मुझे ये पता है कि मैं मेजोरिटी ऑफ जो नॉर्मल स्टूडेंट्स हैं उनको एड्रेस कर रहा हूँ, तो उनके डिमांड के हिसाब से मुझे पता है कि मुश्किल है इतना याद रखना। तो इसी स्पिरिट के साथ में मैं ये लेक्चर ख़त्म कर रहा हूँ। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग एनवायरनमेंट के कुछ और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेके आएंगे। आप लोग जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, कमेंट करते रहिए, ठीक है। हम लोग को अप्रिशिएट करते रहिए अपने काम, अ, अप-, अपने, अ, सब-, सब्सक्राइब और कमेंट से, है ना। भाई हमारे काम अच्छा हो रहा है या नहीं हो रहा है ये आप लोगों के, अ, कमेंट से हमें पता चलता है, ठीक है। तो thank you so much for being a very good audience. हम लोग फिर मिलेंगे।